नमस्कार, उमेश स्टडी में आपका स्वागत है। आज का यह 10 इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस आपके विभिन्न लाइब्रेरियन प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए उपयोगी हैं। आप पूरे वीडियो को अंत तक देखिए, यह वीडियो आपके लिए बहुत ही उपयोगी होने वाली है। सबसे पहला क्वेश्चन है आज का, अज्ञात या संदिग्ध लेखक की पुस्तकों को क्या कहते हैं? तो आप जल्दी से कमेंट कीजिए, अज्ञात या संदिग्ध लेखक की पुस्तकों को क्या कहते हैं? इसका सही उत्तर होगा संदिग्ध प्रमाण पुस्तक। इसका क्या होगा सही उत्तर? संदिग्ध प्रमाण पुस्तक। इसी को एपोक्राइफल बुक्स भी कहते हैं। एपोक्राइफल बुक्स अर्थात संदिग्ध प्रमाण पुस्तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुस्तक के वर्गीकरण के लिए साहित्यिक वारंट पद किसने प्रतिपादित किया था? पुस्तक के वर्गीकरण के लिए साहित्यिक वारंट पद किसने प्रतिपादित किया था? The term literary warrant for book classification was introduced by who introduced literary warrant? अर्थात साहित्यिक वारंट पद किसने प्रतिपादित किया था? जल्दी से कमेंट कीजिए। जी हाँ, इसका सही उत्तर होगा विंधम ह्यूम। पुस्तक के वर्गीकरण के लिए साहित्यिक वारंट पद जो है विंधम ह्यूम ने प्रतिपादित किया था। किसने किया था? विंधम ह्यूम ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्जिंग नेबलिंग के सूचना सिद्धांत के किस उपागम के अंतर्गत सूचना को भौतिक वस्तुओं जिनका बोध हो सकता है या नहीं के बीच स्थित संबंध के रूप में देखा जा सकता है? Under which approach of Worthing Nebling's information theory information is seen as static relations between physical objects which may be perceived by or not? तो इसका सही उत्तर क्या होगा? जल्दी से कमेंट कीजिए आप। जी हाँ, इसका सही उत्तर होगा संरचनात्मक उपागम। इसको कहते हैं दी स्ट्रक्चरल अप्रोच। क्या कहते हैं इसको? द स्ट्रक्चरल अप्रोच, संरचनात्मक उपागम।
वर्जिंग नेबलिंग के सूचना सिद्धांत के संरचनात्मक उपागम के अंतर्गत सूचना को भौतिक वस्तुओं जिनका बोध हो सकता है या नहीं के बीच स्थित संबंध के रूप में देखा जाता है, जबकि अर्थ उपागम, प्रक्रिया उपागम और ज्ञान उपागम क्रमशः अर्थ प्रक्रिया तथा ज्ञान से संबंधित हैं। किससे संबंधित हैं? अर्थ प्रक्रिया तथा ज्ञान से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संचार संप्रेषण का उद्देश्य प्राप्तकर्ता को सूचित, अनुदेशित या संप्रेषित या प्रेरित करना है। इस पर कौन सा सूचना सिद्धांत केंद्रित करता है? Which information theory focused on the purpose of communication is to inform, instruct or motivate the receiver? Please comment on this questions. जी सही आंसर होगा एकॉफ का सिद्धांत। एकॉफ का सिद्धांत। संचार संप्रेषण का उद्देश्य प्राप्तकर्ता को सूचित, अनुदेशित या प्रेरित करना है। यह सिद्धांत एकॉफ का सिद्धांत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूचना पुनः प्राप्ति में शोर किस कारण से होता है? Noise in information retrieval is due to. सूचना पुनः प्राप्ति में शोर किस कारण से होता है? सही उत्तर होगा अनावश्यक सूचना। अनावश्यक सूचना के कारण सूचना पुनः प्राप्ति में शोर होता है, जबकि परिशुद्धता या पुनः स्मरण और प्रासंगिक सूचना किसी भी प्रकार की व्यवधान नहीं डालता है और ये सूचना अर्थगत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, करण के कौन सी योजना में विशेष सहायक क्रियाएं स्थानीय रूप में पुनरावृत्ति विशेषताएं इंगित करती है? In which scheme of classification special auxiliaries denoted locally recurrent characteristics? वर्गीकरण की कौन सी योजना में विशेष सहायक क्रियाएं स्थानीय रूप से पुनरावृत्ति विशेषताएं इंगित करती हैं? इसका सही आंसर होगा सार्वभौमिक दशमलव वर्गीकरण। क्या होगा इसका सही आंसर? सार्वभौमिक दशमलव वर्गीकरण। इसको कहते हैं universal decimal classification. Next question है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेटवर्क को क्या असुरक्षित करता है? तो नेटवर्क को असुरक्षित करता है क्या? आप कमेंट कीजिए। नेटवर्क को पासवर्ड कैप्चर जो होता है यह असुरक्षित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्ञान के प्रचार का किसका मॉडल बताता है कि संचार एक मुक्त प्रणाली है? तो जी गवर्नर जी गवर्नर मॉडल जो है यह बताता है कि ज्ञान के संचार का, ज्ञान के प्रचार का मॉडल संचार एक मुक्त प्रणाली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रांस बॉर्डर डेटा फ्लो का अर्थ क्या होता है? तो ट्रांस बॉर्डर डेटा फ्लो का अर्थ होता है देशों के बीच सूचना का प्रवाह बनाना और देशों के बीच इलेक्ट्रॉनिक सूचना का लेन देन भी करना होता है। यही कारण है कि आप इंटरनेट पर जब कोई भी सर्च करते हैं तो अमेरिका का भी सूचना आपको इंडिया में दिखाई देती है और इंडिया की सूचना अमेरिका में, जापान में, रूस में, अर्थात अन्य देशों में सूचाई देती है। तो यही ट्रांस बॉर्डर डेटा जो होता है, ट्रांस बॉर्डर डेटा जो होता है फ्लो का अर्थ है कि दो देशों के बीच सूचना, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक सूचना हो या किसी अन्य प्रकार की सूचना हो, उसको फ्लो करना। सूचना अप्रचलन के लिए क्या कारण है? तो सूचना अप्रचलन के लिए दो कारण हैं। सबसे पहला, सूचना अमान्य समझी जाती है और दूसरा, सूचना मानी है, सूचना मान्य है, सूचना मान्य है परंतु अन्वेषण के लिए पर्याप्त नहीं है, अर्थात यह अपर्याप्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूचना अप्रचलन के लिए क्या कारण है? तो इसका सही उत्तर होगा, सूचना अप्रचलन के लिए दो कारण हैं। सबसे पहला, सूचना अमान्य समझी जाती है और दूसरा, सूचना मान्य है परंतु अन्वेषण के लिए पर्याप्त नहीं है, अर्थात अपर्याप्त है। यह सूचना अप्रचलन का मेन दो कारण होता है। आज की क्लास यहीं समाप्त करता हूँ। कृपया लाइक शेयर कमेंट अधिक से अधिक करें और अपने दोस्तों को इस चैनल के बारे में सूचना दें ताकि वो भी इस चैनल के माध्यम से कुछ लाभान्वित हो सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।